परंपरागत खेती की जगह आधुनिक और उन्नत खेती किसानों के लिए फायदे का सौदा साबित हो रही है। किसानों की आय बढ़ने के साथ ही आधुनिक उपकरण और उन्नत बीजों से खेती की लागत कम हो रही है। किसान भी अब परंपरागत कृषि यंत्रों की जगह आधुनिक कृषि यंत्र को अपना रहे हैं। बीजों की भी एक से बढ़कर एक वैरायटी बाजार में उपलब्ध है। इससे किसानों को अपनी फसल का अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और इतना ही नहीं, आधुनिक खेती में औषधीय पौधों की खेती काफी फायदेमंद साबित हो रही है। पिछले कुछ सालों में ही उद्यानिकी फसलों का उत्पादन सात गुना हो गया है और इसी पर देखिए खास रिपोर्ट।
भूसा स्टोर करना किसानों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या होती है। इसी वजह से लोग पराली जलाते हैं, जिसकी वजह से प्रदूषण होता है। लेकिन आधुनिक खेती के चलते भूसे को स्टोर करना अब उतना मुश्किल नहीं रहा। आप देख सकते हैं कि भूसे को कैसे कंप्रेस किया गया है और बहुत बड़े आकार का भूसा इस छोटे से आकार में समाहित कर दिया गया है। यही आधुनिक खेती का चमत्कार है। आप आइए, ये कैसे संभव हुआ और किसान कैसे इसको अपना सकते
ये किसान जैसे अपन बाहर एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने के लिए भी दिक्कत आती है, तो उसके लिए हमने छोटी मशीन पी आर बेलर हरियाणा भिवंडी से है। ये छोटी वाली मशीन ये आप गांव में कहीं भी लेके जाके बना सकते हैं।
तो देखा आपने, जिस भूसे को घर में रखने के लिए बड़े बड़े गोडाउन बनवाने पड़ते थे, वही भूसा अब छोटे छोटे पैकेट्स में आ जाता है। आधुनिक और उन्नत खेती में नई नई तकनीकें और उपकरण काफी सहायता दे रहे हैं। न सिर्फ उपकरण, आज बीजों की भी काफी उन्नत किस्म आ रही है जो फसलों की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों बढ़ा देती है।
अभी जो गेहूं है वो हमारे विश्वविद्यालय से निकली हुई एक वैरायटी है जे डब्ल्यू तेरह तेईस, उसका उत्पादन जो है वो चौबीस कुंटल पर एकड़ तक के है और बहुत अच्छी वैरायटी है और खाने के लिए एस टी वन किस्म है, रोटी वाली चपाती किस्म है।
हैं? इसमें ये पचास से साठ हेक्टेयर तक है।
पचास से साठ कुंटल पर हेक्टेयर है जो वैरायटीज हैं।
आजकल किसान उन्नत तकनीक की मदद से खेती कर रहे हैं। इससे उत्पादन भी अच्छा होता है और मेहनत भी कम लगती है। किसान खेतों में दवाओं का छिड़काव करने के लिए ड्रोन का उपयोग करते हैं। इसके अलावा फसलों की निगरानी करने के लिए भी ड्रोन इस्तेमाल किया जाता है। भविष्य में ड्रोन से खेती होगी, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है। ड्रोन की खरीदी पर भी सरकार की ओर से पचास फीसद सब्सिडी दी जाएगी। कृषि यंत्र अनुदान के तहत अब किसान ड्रोन कैमरा खरीदने के लिए भी आवेदन कर सकते हैं।
हम लोग यहाँ पे एक एग्री ड्रोन लेके आए हैं जो हमारी किसानी में काफ़ी मदद करेगा। इसका मेजर जो काम है वो छिड़काव करना है। एंड इसमें क्या है, ये पूरा क्वाडकॉप्टर, उसमें आठ पंखे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, आप अगर दिखा सकें तो। इसमें क्या है, सोलह लीटर की एक टंकी होती है जिसमें आपका पूरा छिड़काव जो होता है छोटे छोटे ड्रॉपलेट के सिस्टम में होता है और पूरा इंटेलिजेंट सिस्टम है, जहाँ पे ज़्यादा जहाँ पे कम उस हिसाब से पूरा एडजस्ट कर लेता है।
ट्रैक्टर भारत के गांवों के शान की गाड़ी, हमारी लहलहाती फसलों के लिए किसानों का सबसे मजबूत साथी है। खेतों की जुताई से लेकर फसल को बेचने तक में इसका प्रयोग किया जाता है। बाजार में कई प्रकार के ट्रैक्टर हैं, लेकिन उनकी कीमत ज्यादा होने की वजह से वो किसानों की पहुंच से दूर रहे हैं। हालांकि अब छोटे ट्रैक्टर्स ने इस समस्या का समाधान कर दिया है। भारत में मिनी ट्रैक्टर के सात मॉडल हैं। इसकी एच पी रेंज ग्यारह दशमलव एक एच पी से छत्तीस एच पी तक है। सबसे कम कीमत वाला मिनी ट्रैक्टर स्वराज कोड है। इसकी कीमत एक दशमलव सात पांच लाख रुपए से एक दशमलव नौ पांच लाख रुपए तक होती है। वहीं खेतों की जुताई के काम आने वाले यंत्रों में आजकल रोटावेटर के उपयोग में अन्य यंत्रों की अपेक्षा पंद्रह से पैंतीस फीसद तक ईंधन की बचत होती है। स्प्रेयर मशीन एक ऐसा खास कृषि उपकरण है जिसकी मदद से किसान लिक्विड खाद और कीटनाशक का छिड़काव आसानी से खेतों में कर सकते हैं।
जैसे कि स्प्रे पंप जो एक मेरे बाजू में लगा है दवाई छिड़कने के लिए, आप इससे ट्रैक्टर से चला करके इससे सारा अपना दवाई छिड़कने का काम कर सकते हैं। फसल को काटने के लिए, जो कि आजकल लेबर की बहुत समस्या होती है, फसल को काटने के लिए हमारे पास लगभग पैंसठ प्रकार की मशीनें हैं, अलग अलग प्रकार की, ट्रैक्टर से चलने वाली, हाथ से चलने वाली, इंजन से चलने वाली। निंदाई गुड़ाई के लिए हमारे पास काफ़ी मशीनें हैं, पावर वीडर्स हैं। भूसे को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने के लिए हमारे पास कई प्रकार की मशीनें हैं। तार फेंसिंग, प्लांटेशन के लिए हमारे पास अलग अलग प्रकार की मशीनें हैं।
किसानों की आय बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा लगातार उद्यानिकी फसलों के उत्पादन पर जोर दिया जा रहा है। अधिक से अधिक किसान उद्यानिकी फसलों की खेती करें, इसके लिए केंद्र और राज्य सरकारों के द्वारा कई योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसके तहत किसानों को बागवानी फसलों की खेती पर प्रोत्साहन भी दिया जा रहा है। उद्यानिकी उत्पादन बढ़ाने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य के सभी जिलों के लिए एक जिला एक उत्पाद योजना को लागू कर दिया है।
पहले भी लोग जानते थे, लेकिन अवेयरनेस नहीं होने की वजह से इसके कल्टीवेशन कम था। लेकिन कोविड ने हमको ये सिखा दिया है कि हमारी देसी जड़ी बूटी और औषधि, जैसे कि अगर हम अश्वगंधा का नाम लें तो ये काफ़ी कुछ इसका प्रचार प्रसार हुआ है, जिसकी वजह से कल्टीवेशन एरिया बढ़ रहा है। और साथ में मध्य प्रदेश डिपार्टमेंट में हमारी एक देवारण्य योजना भी चल रही है, जिसके माध्यम से हम जो ट्राइबल्स एरिया हैं वहाँ पे लोगों के आजीविका के साधन बढ़ाने के लिए मेडिसिनल प्लांट को प्रेरित कर रहे हैं।
अब आपको बताते हैं आधुनिक खेती ने कैसे मध्य प्रदेश का खेती का सिस्टम ही बदल दिया है। राज्य में दो हज़ार छह में उद्यानिकी फसलों का कुल रकबा चार लाख उनहत्तर हजार हेक्टेयर था, जो अब बढ़कर तेईस लाख तिरालीस हजार हेक्टेयर हो गया है। मध्य प्रदेश में साल दो हज़ार छह का फलों की खेती का रकबा छियालीस हजार सात सौ सतहत्तर हेक्टेयर से बढ़कर चार लाख पांच हजार हेक्टेयर और उत्पादन ग्यारह लाख तिहत्तर हजार मीट्रिक टन से बयासी लाख चौवालीस हजार मीट्रिक टन बढ़ा है।
इस अवधि में सब्जी का क्षेत्र एक लाख छियानवे हजार हेक्टेयर और उत्पादन सत्ताईस लाख संतानवे हजार मीट्रिक टन से बढ़कर क्षेत्र दस लाख चालीस हजार हेक्टेयर और उत्पादन दो सौ छह लाख इकतीस हजार मीट्रिक टन हो गया है। मसाला फसलों का क्षेत्र भी दो लाख सात हजार पाँच सौ तिरसठ हेक्टेयर और उत्पादन दो लाख तैंतीस हजार मीट्रिक टन से बढ़कर बयासी लाख हेक्टेयर और उत्पादन छियासी लाख सैंतीस हजार मीट्रिक टन हो गया। फूलों की खेती जो साल दो हज़ार छह में तीन हजार छह सौ सड़सठ हेक्टेयर में होती थी, वो पैंतीस हजार पाँच सौ चौवन हेक्टेयर में हो रही है। तो देखा आपने, आम के आम गुठलियों के दाम। खेती करना उतना कठिन और रिस्की नहीं जितना पहले हुआ करता था। बस आपको टेक्नोलॉजी के साथ फूल, फल, सब्जियों और औषधि खेती के बारे में भी सोचना होगा। भोपाल से कैमरामैन सुरेश कटियार के साथ डिप्टी एडिटर अतुल पाठक की रिपोर्ट।